Hello and welcome to my kitchen my dish. दोस्तों, आज हम आपको Chicken Malai tikka बनाना बताने जा रहे हैं। इसके लिए हमने ये 250 ग्राम बोनलेस Chicken लिया है और इसको ऐसे छोटे क्यूब्स की शेप में काटा है। इसके लिए हमें चाहिए Ginger Garlic paste, नमक स्वादानुसार, fresh cream या malai, दही, ताज़ी कुटी हुई काली मिर्च और Kasuri Methi और थोड़ा सा Garam मसाला। Garam मसाला भी थोड़ा सा डालना है। इसको मैरिनेट करने के लिए आधा नींबू चाहिए और ये स्क्यूअर्स चाहिए इन्हें लगाने के लिए। अब हम इस Chicken क्यूब्स को Lemon और Salt से मैरिनेट करके 15 मिनट के लिए रख देंगे। Lemon मीन्स नींबू, आधा नींबू का रस और थोड़ा सा नमक मिलाकर हम इसे 15 मिनट के लिए मैरिनेट करके रख देंगे इस तरीके से। 15 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और ये हमारा Lemon और Salt से मैरिनेट हो गया है। अब हम इसके अंदर ये मसाले ऐड करेंगे। एक table spoon ginger garlic paste, दो tbspoon fresh cream, दो tbspoon फ्रेश दही, आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, आधा चम्मच Garam Masala Powder, आधा चम्मच Kasuri Methi, नमक स्वाद अनुसार। पहले भी थोड़ा नमक डाला हुआ है हमने। अब ये सारी चीज़ें हम अच्छी तरीके से इसमें मिलाएंगे और मिलाकर इन्हें अच्छी तरीके से मिलाकर हम फिर से 10-15 मिनट के लिए इसे रख देंगे। ये 15 मिनट कंप्लीट हो गए और ये हमारे बोनलेस Chicken जो है मसालों में अच्छी तरीके से मैरिनेट हो गया है। अब हम इसके सारे पीसेस को इन स्क्यूअर्स में लगा लेंगे। ये स्क्यूअर्स किसी भी सुपरमार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। अब हम इन्हें इन्हें ऐसे स्क्यूअर्स में लगाएंगे। सारे पीसेस को बड़े अच्छे से इसमें स्क्यूअर्स में लगा देंगे। इसमें से मैरिनेशन की ही बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। मैरिनेट बहुत अच्छे से हो गया है। ये बोनलेस Chicken के छोटे-छोटे क्यूब्स हैं, इसलिए इन्हें मैरिनेट होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है।
ये देखिए, हमने सारे स्क्यूअर्स को ऐसे पीसेस लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इन्हें डायरेक्टली फ्राई करेंगे। पैन में हमने दो tbspoon Oil डालना है। पैन हमारा गर्म हो चुका है। तो ये दो tbspoon Oil डालने के बाद हम इसमें सारे स्क्यूअर्स को वन बाय वन इसके अंदर अरेंज कर देंगे, ऐसे कि ये आसानी से पके। ये छः स्टिक्स इसके अंदर आ गई हैं, इतनी हमने इसके अंदर रख दी है। अब हम इसे थोड़ी देर ढक कर पकाएंगे। थोड़ी देर ढक कर पकाने के बाद हम इन्हें एक साइड से चेक करेंगे कि वो पक गए हैं कि नहीं। एक साइड से पकने के बाद हम इन्हें पलट देंगे। हमने इसे ढक दिया। अब हम ढकने के बाद इसे एक मिनट तक पका लिया है। ये छोटे छोटे क्यूब्स हैं, इसलिए बड़ी जल्दी पक जाते हैं। अब हम इन्हें पलट लेंगे। ये एक साइड से अच्छी तरीके से पक चुके हैं, इसलिए हम इन्हें पलट लेंगे। जब भी फ्लेम को स्लो करने की ज़रूरत हो तो स्लो कर लेना चाहिए। शुरू शुरू में हम इसे फास्ट फ्लेम पर रखते हैं, फिर हम इसे स्लो कर लेते हैं। अब इन्हें पलट के दूसरी साइड से भी अच्छी तरीके से पकाएंगे। अच्छी तरीके से पकने के बाद देखिए, इसमें से malai का जो प्योर घी है वो बाहर आ रहा है और बहुत ही बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है पकाते टाइम पर। इसे थोड़ी देर फिर से ढक कर पकाएंगे। ये हमने थोड़ी देर इन्हें ढक कर पका लिया। ये अच्छी तरीके से पक रहे हैं और पक ही चुके हैं ये बिल्कुल अच्छी तरीके से। आँच को हमने फिर से थोड़ा फास्ट किया है क्योंकि आँच बहुत स्लो हो गई थी। और देखिए, इसे चेक करेंगे, ये आसानी से टूट रहे हैं। ये सारे पीसेस अंदर से अच्छी तरीके से पक रहे, पक चुके हैं। ये हमारा टिक्का अच्छे से पक रहा है। इसमें malai और दही का जो मॉइस्चर होता है वो पकते टाइम पर बाहर आया है। उसे इस तरीके से पकाते पकाते इनके ऊपर से डालना है। इससे क्या होता है, ये टिक्का बहुत ही जूसी होता है और टेस्ट इसका बहुत ही शानदार हो जाता है। अब ये अच्छी तरीके से पक चुका है। मैंने गैस ऑफ कर दी है और अब हम इसे चारकोल का स्मोक देंगे। इसके लिए हमने एक बॉल को इसके अंदर रखना है और ये कोयले का पीस हम जो है इसे जलने के लिए रखा है हमने। ये जल के पूरी तरीके से तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर एक चम्मच प्योर घी का डालेंगे ऐसे।
और इसका धुआं हम इस Chicken टिक्के को देने वाले हैं। ये धुआं आ गया, इसे हम ढक देंगे। अब हम इसे दो मिनट तक ऐसे ही ढक के रखेंगे। दो मिनट के बाद हम इसे खोलकर ये सॉसर इसमें से निकाल कर बाहर कर देंगे। अब ये चारकोल का स्मोक लेकर टिक्का पूरी तरीके से रेडी हो गया है। हम इन्हें बाहर एक एक करके ऐसे बाहर निकाल लेंगे और इसे हम इस तरीके से सजा कर प्लेट में सजा लेंगे। और उसके ऊपर से हम ये हमने प्लेट में सब सजा लिए। अब इसके ऊपर जो दही और malai का मॉइस्चर पैन में निकला था वो इसके ऊपर हम डालेंगे। और फिर इसके ऊपर हम इन्हें डालने के बाद अगर कुछ ज़्यादा बाकी रह जाता है तो वो हम नहीं डालेंगे, वो दूसरे किसी भी काम आ सकता है। अब इसके ऊपर हम सजाएंगे fresh cream. ये हमारे घर के दूध की malai है, इसे हम इसके ऊपर अच्छी तरीके से डाल देंगे। और इसे हरी चटनी, green salad, lemon, Schezwan sauce, किसी भी चीज़ के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। इवनिंग स्नैक्स में एंजॉय कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट में एंजॉय कर सकते हैं। टिफ़िन में हम इसे पाव, ब्रेड और पराठे के साथ में टिफ़िन में पैक कर सकते हैं। आप भी अपने घर में बनाइए, अपने अपनों को खिलाइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Take a very good care of yourself and your family.